हलो एफ्यवार वेलकम बैक टू माय चानल होमेट रेसिपी आज हम लेकर आये है नौर्थ इंडिया की बहुती फेमस रबरी की रेसिपी रबरी बनाना बहुती आसान है बहुती कम इंग्रीडियंस में बन जाते हैं लेकिन हां बनाने में थोड़ी सी देर लगती है रबरी को अब किसी भी ओकेशन पर बना सकते हैं रब्री हम सभी ने मार्केट से खरिद के खाये होंगे लिकिन अगर ये ही घर में हम बिल्कुल मार्केट जैसे बना ले तो उसका मज़ा ही कुछ अलग है तो चलिए इस आसान रेसिपी को देख लेते हैं रब्री बनाने के लिए हमने देड़ लिटर फूल क्रीम दूद लिया है पहले गैस ओन करके दूद को उबालाने तक गरम कर लेंगे दूद को हम थोड़ी थोड़ी देड में चलाते रहेंगे ताकि दूद कड़ाई की तेले में ना लगे हर 2 मिनिट में हम दूद को चलाते रहेंगे ऐसे ही दूद को चलाते हुए हमने दूद को गारा कर लिया है 105 लिटर दूद हमने लिए था और अभी ये गारा होके 1 लिटर पर आया है अब गैस का फले मीडियम करके हमें रब्री को बनाना है नीचे से थोड़ा सा गरम होगा दूद और उपर से मलाय आते रहेंगे और जैसे ही ये मलाय का परत आने लगेगा हम इस मलाय को कड़ाई के किनारे पर लगाते जाएंगे बिल्कुल ऐसे ही जैसे ही लगेगा कि मलाय जम चुके है तो उसको हम किनारे करते जाएंगे और बीच बीच में दूद को चलाते रहेंगे ताकि कड़े की तले में बिल्कुल ना लगे तो देखिए दूद यहापे हमारा काफी गाढ़ा हो गये है और मलाई जो जम रहा है वो मैं किनारे करते जा रही हूँ और बीच बीच में चलाते रही हूँ इसको अब दूद गाढ़ा होके 200 ml तक आ गया है अब दूद को हमें ऐसे ही रखना है अब हम इसमें मिला देंगे 1 पूर्टी स्पून इलाइची पाउडर अगर आप केसर पसंद करते हैं तो केसर की धगे भी यहाँ पर डाल सकते हैं ट्रडिशनले रब्री में ड्राइफूर्ट यूस नहीं होता है लिकिन अगर आप ड्राइफूर्ट पसंद करते तो कुछ ड्राइफूर्ट काटके यहाँ पर डाल सकते हैं अब मैं इस रबरी के अंदर 2 टेबिल स्पून चीनी मिला दिया ताकि यह थोड़ा सा मीठा हो और खाने में बहुत जादा टेस्टी हो अच्छे से मिक्स कर देने के बाद आप गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और रबरी को ढख के रख देंगे ठंडा होने के लिए अब हमारा रबरी जो है वो यहापे ठंडा हो चुके है आप कड़ाई के किनारों पे जो मलाई जमी है उसको खूरच कर दूद में मिलाएंगे तो मैं यहापे छोटी छोटी टुक्रों में मलाई को काट रही हूँ और इसको दूद में मिलाते जा रही हूँ अगर अब चाहे तो एक ही बारे में मलाई को खूरच कर दूद में मिला सकते हैं बहुत आसान है ऐसे लच्छे दर रबरी बनाना और खाने में भी तो बहुत जादा टेस्टी होते हैं तो अगर अब चाहते हैं तो इस होली में ही घर में आसानी से बना सकते हैं बिलकुल मर और पेस्ता को उपर से डाला था गार्निशिंग के लिए आज की वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दीजिए का उसके साथ अगर मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए का हम मिलते रहेंगे नए नई रेसिपी के